महादेव श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, फिरोजाबाद आज तीसरे दिन की पूजनी पंडित pradeep mishra ji की कथा समाप्त हुई। आज की कथा में आपको पूजनी पंडित जी कार्तिक महीने का बड़ा विशेष उपाय बताए हैं। दर्शकों, आज आपकी साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा, जिसे शरद पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है, कल आपकी प्रतिपदा लगेगी। कार्तिक माह की प्रतिपदा दोपहर के बाद लगेगी। ऐसे में यदि आप स्नान करते हैं कार्तिक स्नान, तो शुक्रवार से आपको स्नान करना है। और यदि आप दीपदान करते हैं तो कल से भी आप दीपदान कर सकते हैं और परसों से भी आप तुलसी के समक्ष दीपदान कर सकते हैं। दर्शकों, आज की कथा में आपको पूजनीय पंडित जी कुल पांच बहुत ही सरल और सुंदर सा उपाय बताए हैं। कार्तिक महीने में यदि आपके ऊपर कर्ज बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आप कर्ज से बहुत परेशान हैं, बहुत आपने प्रयास किए फिर भी आपका कर्जा नहीं चूक रहा, तो कार्तिक महीने में आप इस विशेष उपाय को जरूर करिएगा। रोग से मुक्ति पाने के लिए भी आप विशेष उपाय करें। दर्शकों, जो भी पूजनीय पंडित जी की शिव महापुराण की कथा सुनना चाहते हैं, आस्था चैनल के माध्यम से यूट्यूब पे आप दोपहर एक बजे से लेके चार बजे तक टीवी पे आस्था चैनल पे देख सकते हैं। यह कथा दर्शकों आपकी प्रारंभ हुई है 14 अक्टूबर से लेके 18 अक्टूबर तक यह कथा चलेगी। यदि आप भी इस कथा को मात्र क्षण भर भी सुन लेते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी, क्योंकि शरद पूर्णिमा के अवसर पे यह कथा रखी गई है। अब दर्शकों, हम चलते हैं आज के पहले उपाय की तरफ। आज का पहला उपाय है, यह उपाय आपको कार्तिक महीने के पहले दिन से ही करना है। शरद पूर्णिमा से लेके कार्तिक पूर्णिमा तक आप लगातार इस विशेष उपाय को करिएगा। यदि आप आज नहीं कर सकते तो कल से आप इस विशेष उपाय को प्रारंभ करें। आपका कष्ट नहीं दूर हो रहा है तो आप अपने घर से एक लोटा जल और एक चावल का दाना लेके चले जाइएगा शिव मंदिर में। भगवान शंकर जी के मंदिर में आप एक लोटा जल समर्पित करें। अपनी कामना करते हुए जल समर्पित करने के बाद जो आप एक चावल का दाना लेके गए हैं, इस चावल के दाने को आपको देवी अशोक सुंदरी के स्थान पे समर्पित करना है। लेकिन ऐसे नहीं आप समर्पित कर दीजिएगा। जैसे दर्शकों, आप जब चावल का दाना भगवान शंकर जी के शिवलिंग के समक्ष जो देवी अशोक सुंदरी का स्थान होता है, जब आप उस पर समर्पित करिएगा तो आपकी जो भी मनोकामना हो उसके लिए प्रार्थना करते हुए अब भाव से, हृदय से कि आपके पास कुछ भी नहीं है, मात्र एक चावल का दाना है जो आप महादेव को समर्पित कर रहे हैं। महादेव को वह चावल का दाना हृदय से आप समर्पित करें। एक आखा चावल होना चाहिए, टूटा हुआ चावल नहीं। पूजनीय पंडित जी कहते हैं, जल समर्पित करने के बाद यदि आप प्रत्येक दिन भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग के समक्ष देवी अशोक सुंदरी पे एक चावल पूरे कार्तिक में समर्पित करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। आपके घर में धन संपदा की कमी नहीं होगी। उस चावल को आप थाली में रख के ले जाएं या अपने आंचल में बांध कर ले जाएं या रुमाल में बांध के ले जाएं, जिस तरह से आपकी भावना हो उस तरह से आप चावल ले जाके भगवान शंकर जी के शिवलिंग पे समर्पित करें। पूजनीय पंडित जी कहते हैं वह चावल नहीं है, वो आपके घर की दशा है। यदि आप हृदय से उस चावल को समर्पित करते हैं तो महादेव आपके घर की दशा को समझ जाते हैं कि आप किस दशा से इस चावल को समर्पित कर रहे हैं। आपका व्यापार नहीं चल रहा है, नौकरी नहीं लग रही या कोई भी कार्य है तो आप इस उपाय को जरूर करें। अब चलते हैं दर्शकों आज के दूसरे उपाय की तरह, जो आज की कथा में आपको पूजनीय पंडित जी बताए हैं। दूसरा उपाय है, यदि घर में कोई व्यक्ति बीमार है, आपके आस पड़ोस में भी कोई व्यक्ति बीमार हो तो भी आप यह उपाय जरूर बताएं। पर जब भी कोई उपाय करें तो मन में विश्वास और श्रद्धा भाव रख के ही आप इस उपाय को करें। बड़ी से बड़ी बीमारी से मुक्ति पाने के लिए, रोग से मुक्ति पाने के लिए यह उपाय है। यह उपाय दर्शकों आप महीने में एक दिन या हफ्ते में एक दिन अवश्य करिएगा। इस उपाय को करने के लिए आपको कोई दिन और घड़ी की आवश्यकता नहीं है। कार्तिक का महीना प्रारंभ हो रहा है, आप इसी महीने से इस उपाय को करना प्रारंभ कर दीजिएगा। आपको यहाँ पे दर्शकों एक श्वेत पुष्प, सफेद पुष्प लेना है, साथ में आप एक चावल का दाना और थोड़ा सा भस्म, आपको सफेद जो भस्म मिलती है महादेव पे जो समर्पित किया जाता है उस भस्म को ले लीजिएगा और एक लोटा जल लेके जाएं। शंकर जी के शिवलिंग पे आप पहले एक लोटा जल समर्पित करें। आपकी जो भी बीमारी है रोग से मुक्ति के लिए उसे महादेव की शिवलिंग पे समर्पित कर दीजिएगा। यदि आपको भस्म ना मिले तो सफ़ेद अबीर का भी आप प्रयोग कर सकते हैं, जिसे गुलाल कहा जाता है, उसे भी आप ले सकते हैं। इस उपाय को हफ्ते में एक बार, महीने में एक बार आप अवश्य करें। आपका जो भी रोग है, बड़े से बड़े रोग से मुक्ति आपको जरूर मिलेगी। अब दर्शकों कार्तिक महीने के पहले दिन का हम उपाय बताते हैं आपको। जो भी उपाय बताएंगे पूजनीय पंडित जी द्वारा ही बताए गए उपाय बताते हैं। कार्तिक महीने के पहले दिन आप सुबह स्नान करें, ब्रह्म मुहूर्त में स्नान किया जाता है।
स्नान करने के बाद यदि आपके ऊपर कर्ज बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आप कर्ज से बहुत परेशान हैं, तो अपने घर के मुख्य द्वार पे दोनों तरफ आपको एक एक घी का दीप लगाना है। लंबी बाती का दिया लगाइएगा, उसमें एक एक कमल गट्टा रख के दीप प्रज्वलित करें। आपको कर्ज से मुक्ति अवश्य मिलेगी। और प्रत्येक दिन प्रदोष काल में घर के मुख्य द्वार पे एक घी का दीप अवश्य जलाएं। जो भी भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें।